देश में आए दिन कोई ना कोई ऐसी खबर सुनने को मिल ही जाती है जो पूरे मानव समाज को शर्मसार करने वाली होती है। ऐसी बेहद घिनौनी और खतरनाक खबर जो किसी पत्थर दिल इंसान को भी दहला देती है। ऐसी अमानवीय घटना हमें ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि क्या अब हमारे अंदर दया, संवेदना, मानवता, धर्म, संयम, करुणा की भावनाएं खत्म हो चुकी हैं? क्या हम जीते जी मर चुके हैं? हर रोज बलात्कार और हत्या जैसी तमाम खबरें मन को हिला देती हैं। जैसे जैसे हम मॉडर्निटी या आधुनिकता की तरफ बढ़ रहे हैं, अपने कदम बढ़ा रहे हैं, उसके साथ साथ ऐसी घटनाएं भी बेहद खतरनाक तरीके से बढ़ रही हैं। अगर हम बलात्कार की घटनाओं पर जोर डालते हैं, ध्यान दें, तो समाज का एक तबका बलात्कार के कारणों के पीछे अपनी दिलचस्पी दिखाने लगता है। एक महिला के कपड़े, घर से निकलने का समय, इन सब चीजों पर चर्चा होने लगती है। ये तक बोल दिया जाता है कि अगर वो घर से शाम को या फिर छोटे कपड़े ना पहनती तो आज उसके साथ ये घटना नहीं होती। कोई भी इस बात का जिक्र नहीं करता कि ऐसे अपराध क्यों बढ़ रहे हैं, आखिर कहां से पैदा हो रही है ऐसी मानसिकता जो ऐसे अमानवीय अपराधों को जन्म दे रही है। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Suresh, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज का वीडियो एक बेहद गंभीर और संवेदनशील अपराध को लेकर है और मेरे ख्याल से आप सभी को इसके बारे में जानना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जागरूक करना चाहिए। मेरा मोटो सिर्फ ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हमारे कानून की जानकारी पहुंचाना है ताकि लोग अपने अधिकार से वाकिफ हों, अपराध और उसकी सजा से वाकिफ हों, एक दूसरे के अधिकारों का सम्मान करें। मेरी छोटी सी कोशिश है ताकि ज्यादा से ज्यादा व्यक्ति अपराधों के बारे में जाने और समझें। यकीन मानिए, अगर आपको ये पता होगा कि ये अपराध है और ये इसकी सजा है तो आपका एक मन उस अपराध को करने से रोकेगा, ऐसा मेरा मानना है। आप सभी से निवेदन है, आप मेरी वीडियो फेयर यूज के लिए कहीं भी शेयर करिए, आप अपने चैनल पे डालिए। मैं कभी भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं करूंगा किसी को भी, और अगर गलती से किसी को चली जाती है तो मेरे चैनल पर ईमेल आईडी दी गई है, आप मुझे मेल करके बताइए, I will remove it. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत देश के होने वाले अपराधों के बारे में, खासकर रेप के अपराध के बारे में। इशू बेहद संवेदनशील या सेंसिटिव है, इसलिए इसको लेकर आज की वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। दोस्तों, एक बात समझ लीजिए कि भारत में जो क्राइम हो रहे हैं वो कई लेवल पर हो रहे हैं। पहला लेवल है कि किसी अपराधी ने क्राइम कर दिया, ऑफेंस हो गया, अब इसके बाद पुलिस प्रशासन को या लॉ एंड ऑर्डर मशीनरी को अपराधियों के विरुद्ध खड़ा होना चाहिए और पीड़ित का पक्ष लेना चाहिए। जी हां दोस्तों, ऐसा होना चाहिए, लेकिन हो रहा है बिल्कुल उल्टा। कहीं पुलिस रात को लाश जला देती है तो कहीं एफआईआर तक नहीं लिखी जाती। चाहे उत्तर प्रदेश के हाथरस की घटना हो या बलरामपुर या आजमगढ़ में आठ साल की बच्ची के साथ रेप हुआ। इसके अलावा आप लोग गूगल करके देखिए, रूह कपा देने वाले केसेस मिलेंगे आप। National crime record bureau NCRB की रिपोर्ट के मुताबिक लगभग हर सत्रह मिनट में एक रेप हो रहा है भारत देश में। ये बड़े शर्म की बात है हम सब के लिए। अपराधियों ने क्राइम किया, उसके बाद पुलिस प्रशासन अपराधियों के ही बचाव में उतरकर उसी क्राइम का हिस्सा बन जाती है। उसके बाद तारीख पर तारीख का सिलसिला शुरू होता है और न्यायपालिका पर भी सवाल उठने लगते हैं। सबसे पहले सेशन कोर्ट में मामला जाता है, सेशन कोर्ट मामले की सुनवाई करेगा, उसके बाद वो जजमेंट देगा। और अगर अपराधी को डेथ पनिशमेंट दिया जाता है तो हाई कोर्ट में कंफर्मेशन पिटीशन जाएगा, कंफर्म होने के बाद हाई कोर्ट में अपील पिटीशन जाएगी, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा और वहां पर रिव्यू पिटीशन, क्यूरिटी पिटीशन जाएगा, फिर प्रेसिडेंट के पास पार्डन पिटीशन जाएगा और ये सब इतना लंबा खेल हो जाएगा कि पीड़ित न्याय की उम्मीद ही छोड़ चुका होगा। ये बात जिम्मेदारों को समझनी चाहिए कि न्याय व्यवस्था एक तमाशा बन चुकी है। गरीब आदमी तो न्याय की उम्मीद कर ही नहीं सकता। कहीं रेप क्रिमिनल्स को रिहा कर दिया जाता है तो फूलों की माला से उनका स्वागत होता है, तो कहीं सबूतों के अभाव में अपराधियों को रिहा कर दिया जाता है और जिम्मेदार मुंह फेर कर बैठ जाते हैं। ऊपर से हमारा समाज अलग ही लेवल की मूर्खता करने में लगा हुआ है। एक बात हम सबको समझनी चाहिए कि अपराध होने के बाद वो अपराध समाज को दो भागों में बांट देता है, एक अपराधी और दूसरा पीड़ित। या तो हम अपराधी के पक्ष में होते हैं या फिर पीड़ित के पक्ष में, लेकिन अपराधी और पीड़ित को छोड़कर हम जातिवाद में बट जाते हैं, हम धर्म में बट जाते हैं, हम राज्य में बट जाते हैं, हम अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज में बट जाते हैं और बीजेपी कांग्रेस करने लग जाते हैं। ऊपर से मीडिया ट्रायल का नया तमाशा शुरू हो जाता है। हालांकि मीडिया वालों को नमन है कि उनकी मेहनत से मामले निकल कर सामने आते हैं और न्याय का प्रेशर पैदा होता है, नहीं तो कब का मामला दबा दिया जाता है हमें पता भी नहीं चलता। हाथरस वाले केस में वीडियो वायरल है जिसमें खुद डीएम पीड़िता के घर जाकर कह रहे हैं कि मीडिया आज है कल नहीं होगी। ये कहने का क्या मतलब है? ये कहने के बजाय डीएम साहब को मीडिया से बात करनी चाहिए थी और कहना चाहिए था कि हम पीड़िता के साथ खड़े हैं और अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। आप जिस व्यवस्था की बात कर रहे हैं वो बैसाखियों पर से भी गिर चुका है। यकीन ना हो तो अपने नजदीकी पुलिस थाने में बिना सिफारिश के एक एफआईआर करवा के देख लीजिए, असलियत आपके सामने आ जाएगी। जम्मू एंड कश्मीर में डेढ़ दिन में एक रेप का मामला दर्ज किया जा रहा है। हिमाचल में एक दिन में एक रेप का, पंजाब में नौ घंटे में एक रेप, उत्तराखंड में सत्रह घंटे में एक रेप, हरियाणा में छह घंटे में एक रेप का मामला दर्ज हो रहा है, दिल्ली में सात घंटे में रेप का मामला दर्ज हो रहा है, उत्तर प्रदेश में हर दो घंटे में एक रेप हो रहा है, राजस्थान में हर नब्बे मिनट में एक रेप का मामला दर्ज हो रहा है, गुजरात में सत्रह घंटे में एक रेप का मामला दर्ज हो रहा है, मध्य प्रदेश में तीन घंटे तीस मिनट में एक रेप का मामला दर्ज हो रहा है, महाराष्ट्र में तीन घंटे पचास मिनट में एक रेप का मामला दर्ज हो रहा है, छत्तीसगढ़ में आठ घंटे में एक मामला, उड़ीसा में छह घंटे में एक मामला।
बिहार में 12 घंटे में एक मामला और आंध्र प्रदेश में 8 घंटे में एक मामला दर्ज हो रहा है। ध्यान रखिए, इन स्टेट्स में सभी पार्टीज की सरकार है, लेकिन किसी को शर्म नहीं आ रही। तेलंगाना में 10 घंटे में एक मामला, कर्नाटक में 17 घंटे में, तमिलनाडु में 24 घंटे में, केरला में 4 घंटे में और वेस्ट बंगाल में हर 8 घंटे में एक मामला दर्ज हो रहा है रेप का। कौन सी पॉलिटिकल पार्टी कहां बैठी है, इससे हटकर सोचिए। देश में अपराधों का ग्राफ बढ़ता जा रहा है और यह बात तब तक आम लगती है जब तक कि कोई खुद इसका शिकार ना हो जाए। रेप के ये जो आंकड़े मैंने बताए हैं खुद सरकार ने जारी किए हैं। हो सकता है जो अपराध रिपोर्ट ही नहीं हुए या जिनकी रिपोर्ट ही दर्ज नहीं की गई वो आंकड़े इससे कहीं ज्यादा हों। दोस्तों, बटने बांटने वाली बात को लेकर एक बात समझ लीजिए, आप और मैं एक ही नाव में सवार हैं। अगर नाव में छेद होता है तो हम दोनों ही डूबेंगे। अगर मेरी तरफ छेद है तब आप भी डूबेंगे और अगर आपकी तरफ छेद है तो मैं भी साथ डूबूंगा। हम सब एक ही नाव की सवारी हैं। अगर नाव डूबेगी तो हम सब डूबेंगे। एक दूसरे पर टारगेट करने के बजाय हमें छेद बंद करने पर ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, जब 4, 6 या 8 महीने या 2, 4, 6 या 8 साल की बच्ची से रेप होता है तो जागरूकता दम तोड़ देती है। किसको जागरूक करेंगे हम, कौन सी मुहिम चला रहे हैं? सबसे पहले तो मुहिम चलाने वालों को ही जागरूक होने की जरूरत है। जो बातें कोर्ट रूम में होनी चाहिए वो सड़क पर हो रही है। मीडिया कह रही है रेप हुआ है, जबान काट दी गई है लड़की की, और पुलिस के अधिकारी पोस्टमार्टम और फोरेंसिक रिपोर्ट जारी करके कह रहे हैं कि रेप हुआ ही नहीं है। मेरे कहने का मतलब है कि ऐसे संवेदनशील और गंभीर मुद्दों को लेकर मुद्दों को बेहुदा तरीके से खेल में तब्दील कर दिया जाता है। यहां मैं जिम्मेदारों की बात कर रहा हूं, मीडिया या पुलिस प्रशासन की कोई जिम्मेदारी है या नहीं है? क्या हुआ है क्या नहीं हुआ ये तय करेगा कोर्ट। पुलिस का काम है इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट पेश करना। शर्म आनी चाहिए मेरे देश के आईएएस और आईपीएस अफसरों को जो धड़ल्ले से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। शर्म क्यों आनी चाहिए बताता हूं। सन 2013 में कानून बदल गया। आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं, निर्भया कांड के बाद जेएस वर्मा कमेटी की रिपोर्ट आई थी, उसमें साफ-साफ कहा गया है कि रेप कमिट करने के लिए फिजिकल रिलेशन का होना जरूरी नहीं है। 2013 से पहले शारीरिक संबंध होना जरूरी था रेप कमिट करने के लिए। एक शब्द था इंद्रिय प्रवेशन, यानी पेनिट्रेशन वाज रिक्वायर्ड। लेकिन 2013 में कानून बदल गया और आज के समय में लड़की के शरीर के कुछ भागों को छूना भी रेप का अपराध माना जाता है। और 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी एक जजमेंट में कहा है कि जननांगों में चोट का ना होना या सीमन का ना मिलना ये अपराध की घटना को नकारने का कोई आधार नहीं है। मुझे लगता है प्रत्येक महिला, प्रत्येक व्यक्ति को ये जानकारी होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश के हाथरस वाले केस की बात करें तो 14 तारीख को ये घटना घटी। लड़की के भाई के बयान के आधार पर आईपीसी के सेक्शन 307 के तहत एफआईआर दर्ज की गई, जो कि अटेम्प्ट टू मर्डर की धारा होती है, और केवल एक लड़के का नाम उसमें शामिल किया गया था।
उसके बाद 22 तारीख को उस पीड़ित लड़की का बयान आता है जिसमें उसने गैंग रेप की बात कही और चार लड़कों के नाम लिए। उसके बाद 29 तारीख को उस लड़की की डेथ हो जाती है। अगर पीड़ित लड़की के बयान की बात करें तो हमारा evidence act section 32 sub section 1 कहता है कि ये डाइंग डिक्लेरेशन है, हिंदी में कहते हैं मृत्युकालिक कथन, और इस कथन का बड़ा वेटेज होता है केस में। सुप्रीम कोर्ट ने यहां तक कहा है कि डाइंग डिक्लेरेशन के बेसिस पर कन्विक्शन हो सकता है या दोष सिद्धि हो सकती है। इसे एविडेंस का सब सेंसिटिव पीस माना गया है क्योंकि माना जाता है कि मरता हुआ आदमी कभी झूठ नहीं बोलेगा। पूरी कहानी यह है कि ऑफेंस हो गया, ऑफेंस के बाद अगर प्रशासन चुस्ती से काम कर ले और कोर्ट ठीक से जजमेंट दे, ठीक से जजमेंट इन द सेंस कि ऐसा मामला जिसमें जघन्य हत्या का मामला हो उसमें त्वरित सुनवाई होनी चाहिए, यानी स्पीडी ट्रायल होना चाहिए, तारीख पर तारीख नहीं मिलनी चाहिए। कोर्ट सिस्टम को बदलना पड़ेगा देश में। एक कोर्ट छोटे मोटे मामलों या अपराधों के लिए होनी चाहिए जिसमें जल्दी निर्णय आ जाए और ये अपील अपील का खेल ना चले। और ऐसे ही एक कोर्ट जघन्य मामलों या अपराधों के लिए होनी चाहिए जिसमें निर्भया या हाथरस जैसे अपराधों की सुनवाई हो। ऐसे मामलों में सुनवाई सीधी हाई कोर्ट में होनी चाहिए, केवल दो या तीन लेवल पर ही सुनवाई होनी चाहिए, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, या इसके पैरेलल में एक कोई और कोर्ट बना देनी चाहिए। ऐसे मामलों में पार्डन पिटीशन का ऑप्शन भी खत्म कर देना चाहिए क्योंकि ऐसा व्यक्ति हैवान होता है और जहां रहेगा उस प्रत्येक व्यक्ति या समाज के लिए वो खतरा बना रहेगा। तो ऐसे आदमी को राष्ट्रपति क्या क्षमा करेगा, क्या फायदा होगा क्षमा कर? क्षमा याचिका का ऑप्शन नहीं मिलना चाहिए। कुछ लोग कहेंगे कि इससे अन्याय फैलेगा, तो भाई सुप्रीम कोर्ट के बाद कहां जाओगे न्याय लेने? अगर ऐसे ही कुछ उपायों पर हमारे देश के जिम्मेदार लोग ध्यान दें तो हम अपराध मुक्त समाज की कल्पना कर पाएंगे। अदरवाइज 2013 में अमेंडमेंट हो गए, 2018 में आईपीसी और सीआरपीसी में अमेंडमेंट हो गए, डेथ पनिशमेंट की मांग कर रहे थे, डेथ पनिशमेंट के प्रोविजन हो गए, लेकिन कौन डर रहा है डेथ पनिशमेंट से? आंकड़े उठाकर देख लो, अखबार पढ़ कर देख लो, कोई नहीं डरता। सत्रह मिनट में एक रेप का होना आप समझते हैं, शर्म से डूब मरने वाली बात है, आपके लिए भी, हमारे लिए भी, शासन प्रशासन और देश के सभी संतरी और मंत्रियों के लिए। एक बात समझ लीजिए, हमारे देश का कानून बहुत बढ़िया है। आईपीसी का सेक्शन वन डबल जीरो सौ लड़की को यह अधिकार देता है कि वो रेप अटेम्प्ट करने वाले को जान से मार सकती है, लेकिन मामला खराब हो जाता है खराब व्यवस्था और देरी से मिलने वाले न्याय के कारण, क्योंकि पहली बार में अपराधी ने अपराध किया, दूसरा अपराध पुलिस ने किया और तीसरा अपराध करती है न्यायपालिका, समय पर न्याय ना देकर। फिलहाल सबसे जरूरी है इस सिस्टम को ठीक करना, अपराधी को सजा दी जाए और पीड़ित को त्वरित न्याय, बिना तारीख पर तारीख की कहानी के। कहीं ना कहीं एडवोकेट्स भी इस खेल में शामिल हो जाते हैं, एडवोकेट्स को भी कानून से खेलना बंद कर देना चाहिए। ये समस्या मेरे अकेले की या आपके अकेले की या फिर किसी एक राज्य की नहीं है, बल्कि ये पूरे देश की समस्या है। सबको मिलकर इस समस्या के बारे में सोचना चाहिए।
इंतजार नहीं करना चाहिए कि कब ये समस्या आप तक पहुंचे और फिर आप इसको गलत माने। क्योंकि मैं अपनी वीडियोस में सेंसिटिव मुद्दों की बात करता हूं, हर वीडियो में अपराध और अपराधी की ही बात होती है, इसलिए कई वीडियो यूट्यूब रिस्ट्रिक्ट भी कर देता है और रीच भी रिस्ट्रिक्ट कर देता है। इसलिए निवेदन है कि चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नमस्कार।